अस्सलाम वालेकूं वीवर्स, यू आर वाचिंग अनसारी फेशन टीवी वीवर्स आज हम आपके लिए लेकर आए हैं मौसम के हिसाब से नई किलेक्शन जो के स्टेपल वर्क, आर मशीन और हैंड टचिंग पे मुश्तमिल है ये शर्ट पाउच स्टाइल में बनी वी है और इसको बेगी स्टाइल भी कहते हैं और कुछ लोग इसको बटरफलाई स्टाइल भी कहते हैं देखें इसका ये कवर लुक मैं आपको दे रहा हूँ करीब से वीवर्स इसका जरी का काम है गोल्डन और एंटिक जरी से ये काम बना हुआ है और इसके उपर कोरे दबके और नगों की और सेक्वेंस की टचिंग हुई है और वीवर्स ये बोटल ग्रीन कलर की वेलवेट पे बना हुआ है और आज कल मौसम के सबसे वेलवेट इन है इसके दामन पे बोर्डर बना हुआ है जो के काफी खुक्सूरत बोर्डर है और 60 इंच का इसका घेरा है तो वीवर्स आप देख रहे हैं ये अंसारी फेशन की नई किलेक्शन तो वीवर्स हमारे चैनल को सबस्क्राइब कर लें और लाइक कर लें और बेल आइकोन को भी प्रेस कर लें ताके हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक पहुच जाए वीवर्स ये बटर फिलाई स्टाइल में जो शट बनी वी है इसकी आस्तीनों के उपर फुल जाल बनता है ना इसी तरह लाइनों का जिस तरह ये साइड में लाइने बनी वी है तो इसका भी हम आपको दिखाते है तो वीवर्स ये इसकी स्लीव से पूरी आस्तीन पे लाइनों का जाल है और नीचे बॉर्डर बना है वीवर्स बहुत जबर्दस डिजाइन है ये और सिलने के बाद तो इसका लुक बहुत ही जबर्दस हाता है और ये तक्रीबन हर कलर में बन रहा है और आज कलफेशन में इन्हें कस्टमर इसको बहुत लाइक कर रहे हैं और इसी डिजाइन का एक कलर हम आपको और दिखा रहे हैं जो के डार्क पिंक कलर की शेट पर बना हुआ है तो वीवर्स देखें आप ये इसकी दूसरी शेट है और ये डार्क पिंक कलर के उपर बनी भी है जिसको डार्क पिंक ही बोलेंगे हाँ डार्क पिंक कलर इसको करीब से हम आपको दिखाते हैं वीवर्स ये इसका गला है और गले के साइड में दो 20 मोटिफ हैं और साइडों पर लाइन है और दामन पर बॉर्डर तो वीवर्स हमारे चैनल अनसारी फेशन टीवी को सब्सक्राइब करें और लाइक करें और बेल आइकोन को भी प्रेस कर लें ताके हमारी हर नई आने वाली वीडियो आप तक पोहुश्च सके वीवर्स ये इसकी आस्तिन है जो के उसी स्टैल में बनी वी है तो वीवर्स आपने देखा ये दोनों शटै जो हैं वो हमने आपको दिखाई गहें ताके आपको जो नई किलेक्शन है वो आप तक पोहुश्च सकें पोहुश्च तो वीवर्स अब इसके काम के बारे में आपको बताते हैं इसमें गोल्डन जरी और एंटिक जरी इस्तिमाल की गई है और इसके उपर गोल्डन नक्षी गोल्डन सितारा गोल्डन नग इसकी हैं टचिंग की गई है इसकी साइडों में जो लाइने चली है वो नग और एक जों जो इसके साथ रखा गया है उससे ये लाइने बनी है तो वीवर्स उमीद है कि आपको अनसारी फेशन की किलेक्शन पसंद आई होगी और आपसे गुदारिश है कि हमारे चैनल अनसारी फेशन टीवी को सब्सक्राइब कर लें और इसको लाइक करें और बेल आइक उनको भी प्रेश कर लें ताके हमारी हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुच सके और वीवर िधे जो बोटल ग्रीन कपर के उपर है लेकिन वीडियो में इसका शेड है जैसा लग रहा है कि исп gegen के यह बैक नहीं है यह बोटल ग्रीन कपर है इसका भी बहुत ही जबरदस लुक आँ क्सक्राइब नों इसकी साइड में और ये पूरी शेट है ये शेट पाउच स्टाइल कहलाती है कुछ लोग इसको बटरफलाई भी बोलते हैं और कुछ लोग इसको बेगी स्टाइल भी कहते हैं लेकिन सिलने के बाद इसका बहुत जबर्दस लुक आता है और अनसारी फेशन का सबसे पापुलर बिरांड है ये जिसकी वीडियो हम आपको दिखा रहे हैं ये स्टेपल वर्क आर मशीन का काम है और इसके उपर हैं टचिंग की गई है जिससे इसकी खुबसूरती बहुत ज़्यादा बढ़ गई है तो वीवर्स हमें उम्मीद है कि आपको ये दोनों शटे बहुत पसंद आई होंगी और अगर आपको ये शटे पसंद आई हैं तो हमारे चैनल अनसारी फेशन टीवी को सस्क्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और बेल आइकोन को भी प्रेस कर लें ताके हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक पहुश सके वीवर्स अभी हमने आपके लिए एक दो चीजे और रखी हैं वो इंशाल्ला ताला आपको नेक्स वीडियो में देंगे और उसके काम के बारे में भी आपको तफसील से बताएंगे तो वीवर्स हमें उम्मीद है कि आपको ये दोनों डिजाइन जो के एक ही हैं बहुत पसंद आएंगे और आपको ये दोनों डिजाइन जो के एक ही हैं बहुत करेंगे मुक्तलिफ कलर्स में और अंसारी फेशन की नई विराइटी जो के तयार है और इंशाल्ला उसकी अनकरीब हम आपको वीडियो यूटूब पे देंगे इसके लिए ज़रूरी है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो तक असानी से पहुँच जाए वीवर्ज मौसम के हिसाब से ये कलर्स बहुत जादा इन है आजकल ना कस्टमर डिमांड है इन कलर्स की क्यूंके मौसम के हिसाब से लोग जो अपनी च्वाइश करते हैं वो वेल वेट और डार्क कलर को सर्दियों में जादा पसंद करते हैं तो वीवर्ज आप हमारे चैनल अंसारी फेशन टीवी को सब्सक्राइब कर लें और हमारी वीडियो को लाइक भी कर लें ताके और बेल आइकोन को भी प्रेस कर लें ताके हमारी हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुँच सके वीवर्ज इसके आस्तीनों पर ये जाल बनावा है लाइनों का और इसके उपर भी कोरा दपका और सेक्वेंस का काम हुआ वा है नगों की टचिंग हुई भी है और ये दोनों कलर्स वीवर्ज बहुत ही जबरदस हैं जो के देखने में भी आपको लग रहा होगा कि बहुत ही आउट किलाज कलर हैं ये दोने इसके गले का लुक देखें आप कि इसको मैं आपको और करीब से दिखा रहा हूं ताकि आपको वाज़े नजर आए काम हुआ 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 है तो वीवर्ज उम्मीद है कि आपको ये किलेक्शन पसंद आई होगी तो हमारी आपसे गुजारिश है कि हमारी चैनल अनसारी फेशन टीवी को सब्सक्राइब कर लें और हमारी वीडियो को भी लाइक कर लें और बेल आइकोन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियो आप तक पहुँच जाए वीवर्ज इसका जो घेर है वो 60 इंच का है और जब यह स्टिच होता है तो यह बिल्कुल पाउच स्टाइल में बन जाता है जिसे बटरफलाई स्टाइल भी कहते हैं यह इसकी सिलीव्ज है जो के हम आपको करीब से इसको दिखा रहे हैं तो वीवर्ज आपने देखी अंसारी फेशन की नई किलेक्शन और मजीद नई किलेक्शन हम आपको इंशाला ताला नई वीडियो में देंगे जिसमें आपको नई विराइटी आपके सामने होगी तो वीवर्ज हमारी आपसे गुदारिशे हमारे चैनल अंसारी फेशन टीवी को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक करें और बेल आइकोन को भी प्रेस कर लें ताके हमारी हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुच सके तो वीवर्ज हमने आपको दोनों का एक अवर लुक दे दिया दोनों शटो का दोनों शटो का आपको एक अवर लुक दे दिया है और इंशाल्ला ताला हमारी नई वीडियो में आप अंसारी फेशन की नई किलेक्शन देखेंगे जो के हम आपके लिए तयार कर रहे हैं और इंशालला नेक्स वीडियो में हम आपको वो दिखाएंगे लेकिन वीवर्स हमारी आपसे गुदारिश है कि हमारे चैनल अनसारी फेशन टीवी को सब्सक्राइब कर ले और हमारी वीडियो को लाइक करें और बेल आइकोन को भी प्रेस कर ले ताके हमारी हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुच सके शुक्रिया